जबलपुर में नगरी निकाय चुनाओं होने वाले हैं ऐसे में कॉंग्रस के पार्शत पर की प्रत्याशी संजे साहू जबलपुर मुखरजी वार्ड में नमबर वन बनाने का दावा कर रहे हैं लेकिन दस वर्षों से कॉंग्रस के पार्शत भी रह चुके हैं और उन्होंने अपने ही वार्ड में नाली रोट साइब अन्य विकासकारों पर ध्यानी नहीं दिया जिसका खामी आजा वहां की निवासियों को भुगतना पड़ रहा है इस्थानी निवासियों का कहना है कि जगे जगे गंदगी का अंबार वार्ड में लगा हुआ है नालीयों में भी गंदगी जाप्त है और सफाई व्यवस्ता की तो बात ही दूर है में इस्थानी नागरिकों का कहना है कि उन्हें अभी तक पीने के पानी के लिए जूजना पड़ रहा है घरों में नल जन कनेक्सन नहीं है नगर निगम जलकर जमा करने की बात पानी नहीं मिल रहा कई बात जन पत्तिनियों तक इस बात को लेकर इस्थानी नागरिकों ने का दावा कर रहे हैं तो वहीं कॉंग्रेसी अपने वाट को नंबर वन नहीं बना पाए यही हाल जबलपुर शहर के श्यामा प्रशाद मुखर्वी वाट का है हमारी समस्या यह है कि हमारे पार्शाद ने जो परानी सड़क बनाई थी वो पूरी उखड चुकी है नालियां पूरी गंदगी से बचा भजबरी हुई है जिसकी सफाईयां नहीं हो रही है पानी की दिक्कत है पानी भी बिल्कुल नहीं आता है हम लोगों के स्तर पी और बो जो आपने बात के थी पारसाद चे कि उन्होंने बोला था कि नाली बन भादी जाएगी लेकिन अभी तक नहीं बनी है और बहुत जादा गंदगी है इधर है कभी और पानी कुले करके तो बहुत टाइम से परिसान है हम लोग पासाद से सिकायत करी थी पार्शाद करी थी इसके लिए कुछप परसा थे हैं? संजसा हूँ अभी मेदान में हैं तो क्या करेंगे आप लोका? का काम चाहती हैं आप लोका? जो काम चाहते हैं जैसे नाली साफ वो भी नहीं हुई ना सडक बन रही है जब जाते हैं तो कोई काम ही नहीं सुनता है ना जाडू वाले आते हैं जाडू वाले आते हैं जाडू लगाके जाते हैं ना ना नाली साप करने वाला आ रहा है